वेल तो hey guys, welcome to my channel, my name is Pankaj. तो वेल आपका स्वागत है Normy Wrestling में। तो इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले कि BRAY WYATT ने एक बार फिर से टीज किया है John Cena के फ्यूड को लेकर और John Cena को भी। तो इस थिंग को लेकर क्या कुछ अपडेट है इस बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। एंड कर्ट एंगल एक काफी इंटरेस्टिंग सीक्रेट रिवील करते हुए दिखाई देते हैं the beast incarnate Brock Lesnar को लेकर। सो इस थिंग के ऊपर भी बात करेंगे कि भाई ऐसा क्या कुछ सीक्रेट है Brock Lesnar को लेकर। एंड ऑल्सो बात करने वाले हैं KEVIN OWENS के टाइटल रन को लेकर, जो कि वो अपने रिसेंट के इंटरव्यू के अंदर डिस्कस करते हुए दिखाई देते हैं। एंड ब्लड लाइन को भी लेकर एक काफ़ी इंटरेस्टिंग अपडेट है। तो काफ़ी कुछ अच्छी खासी अपडेट होने वाली है इस वीडियो के अंदर, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपको यहाँ पे हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती हैं। सो डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओके, तो चलते हैं फिर टॉपिक पे आते हैं। एंड टॉपिक की शुरुआत करते हैं first of all Bray Wyatt की तरफ से। तो BRAY WYATT को लेकर केज साइड सीड्स की तरफ से हमें एक रिपोर्ट देखने को मिलती है, जैसा कि आप यहां पर स्क्रीनशॉट भी देख सकते हो। तो इस रिपोर्ट में हमें यह देखने को मिल रहा है कि BRAY WYATT जो है फिलहाल के टाइम पे जो उनकी स्टोरी है वो काफ़ी ज़्यादा बोरिंग हो चुकी है और BRAY WYATT की जो स्टोरी लाइन है वो काफ़ी ज़्यादा स्लो तरीके से चलते हुए दिखाई दे रही है। तो ऐसा कुछ यहाँ पर हमें देखने को मिलता है केज साइड सीड्स की तरफ से अपडेट, और उनकी तरफ से एक आर्टिकल देखने को मिलता है जो कि BRAY WYATT BOORING को लेकर। वेल, इसके ऊपर आपके थॉट्स कॉमेंट में जरूर बता देना। लेकिन मैं एक चीज़ यहाँ पर क्लियर कर देना चाहूँगा, द फींड वाला जब कैरेक्टर इंट्रोड्यूस हुआ था BRAY WYATT की तरफ से, तो BRAY WYATT ने अप्रैल में अपना अपीयरेंस दिया था और अपना जो फींड का कैरेक्टर था वो इंट्रोड्यूस किया था जुलाई के अंदर। तो दो महीने का डिफरेंस था। तो ऐसे में BRAY WYATT तो एक्सट्रीम रूल्स के अंदर आए हैं और फिलहाल के टाइम पे दो महीना भी ठीक से नहीं हुआ है। तो ऐसे में BRAY WYATT अपने कैरेक्टर को धीरे धीरे इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, क्योंकि उनकी पहले की आदत है वो कोई भी कैरेक्टर धीरे धीरे इंट्रोड्यूस करते हैं। जब वो कैरेक्टर हमें देखने को मिल जाता है तो वो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक देखने को मिलता है। तो सिर्फ इंतजार करो फिलहाल के टाइम पे BRAY WYATT का जब भी हमें जो भी कैरेक्टर देखने को मिलेगा वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। तो आपके थॉट्स अब जाके कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। वैसे अगले अपडेट की तरफ चलते हैं, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है DEXTER LUMIS और INDI HARTWELL को लेकर। तो रिसेंट का जो हमें NXT का लाइव इवेंट देखने को मिल रहा था, जो कि कल का देखने को मिल रहा था, तो उस NXT के लाइव इवेंट के अंदर हमें DEXTER LUMIS देखने को मिलते हैं और DEXTER LUMIS और INDI HARTWELL इन दोनों का एक बार फिर से रियूनियन देखने को मिलता है, जैसा कि आप यहाँ पर कुछ फोटोज भी देख सकते हो। तो यहाँ पर DEXTER LUMIS और INDI HARTWELL का एक बार फिर से रियूनियन देखने को मिला है। एंड होप करते हैं कि इन फ्यूचर हमें बहुत ही जल्द ये दोनों सुपरस्टार मेन रोस्टर के अंदर देखने को मिले। DEXTER LUMIS तो वैसे ही मेन रोस्टर के अंदर हैं, लेकिन अगर INDI HARTWELL भी आती है तो काफ़ी अच्छा खासा एडिशन हमें देखने को मिल सकता है। The way faction अगर रियूनाइट होते हुए दिखाई देती है तो देखते हैं वैसे WWE इस थिंग को लेकर क्या कुछ प्लान बनाते हुए दिखाई देगी इन फ्यूचर। अगले अपडेट की तरफ चलते हैं, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है KEVIN OWENS की तरफ से। तो KEVIN OWENS जो कि अपने रिसेंट के पॉडकास्ट के अंदर रिवील करते हुए दिखाई देते हैं कि 2016 के अंदर जो उन्होंने यूनिवर्सल चैंपियनशिप जीता था, उसका जो टाइटल रेन था वो टाइटल रेन बिल्कुल भी उन्होंने एंजॉय नहीं किया था। केविन ओवेंस के उस टाइटल रेन के दौरान कुछ ही मैचेस और कुछ ही फ्यूड जो कि अच्छे थे, लेकिन ओवरऑल जो हमें एंड देखने को मिला केविन ओवेंस के टाइटल रेन का गोल्डबर्ग की तरफ से, वो टाइटल रेन उनके लिए काफ़ी बड़ा डिजास्टर था और वो कैरेक्टर और वो टाइटल रेन जो था वो टाइटल रेन उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। कैरेक्टर उनका उस टाइम पे काफ़ी बढ़िया था। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर केविन ओवेंस की तरफ से देखने को मिलता है। और केविन ओवेंस ये भी कहते हुए दिखाई देते हैं कि अगर अगेन उनको मौका मिल रहा है तो वो जरूर टाइटल रेन एक अच्छा खासा देना चाहेंगे टाइटल को जीत कर। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर केविन ओवेंस की तरफ से देखने को मिलता है। यानी कि Roman Reigns versus Kevin Owens अगर देखने को मिलता है तो केविन ओवेंस वहां पर टाइटल जरूर जीतना चाहेंगे। तो ये कुछ हमें यहाँ पर केविन ओवेंस की तरफ से देखने को मिल रहा है। तो वेल देखते वैसे रॉयल रंबल के अंदर अगर इनकी फ्यूड होती है, इनका मैच होता है, तो वो हमें कैसा देखने को मिलता है और रिजल्ट क्या देखने को मिलेगा ये तो हम सभी लोग जानते हैं, लेकिन फिर भी मैच हमें काफ़ी अच्छा खासा देखने को मिल सकता है रोमन रेंस और केविन ओवेंस के बीच में। अगले अपडेट की तरफ चलते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है। तो ये अपडेट है जो कि कोरी ग्रेव्स ब्लड लाइन और एनडब्ल्यूओ को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि कोरी ग्रेव्स जो कि अपने पॉडकास्ट के अंदर रिसेंट के वहां पर कंपेयर करते हुए दिखाई देते हैं ब्लड लाइन को एनडब्ल्यूओ से, जहां पर उनका यह कहना था कि ब्लड लाइन काफी ज्यादा कंपेलिंग है एनडब्ल्यूओ से। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है, यानी कि काफ़ी अच्छा खासा जो हमें कैरेक्टर वर्क देखने को मिलता है ब्लड लाइन का और काफ़ी अच्छा खासा डोमिनेट फैक्शन फिलहाल के टाइम पे ब्लड लाइन हमें देखने को मिल रही है। यानी कि कोरी ग्रेव्स जो कि ब्लड लाइन को कंपेयर करने लगते हैं एनडब्ल्यूओ से, जहां पर उनका यह कहना था कि ब्लड लाइन काफ़ी ज़्यादा पावरफुल फैक्शन है फिलहाल के टाइम पे एनडब्ल्यू के कंपैरिजन में। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर कोरी ग्रेव्स की तरफ से देखने को मिलता है। तो इसके ऊपर आपके क्या थॉट्स है कॉमेंट में जरूर बता देना। अगर आप एनडब्ल्यूओ के फैन हैं या फिर ब्लड लाइन के फैन हैं, किसके फैन है जरूर बता दो भाई कमेंट सेक्शन में, कौन सी फैक्शन काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी, कोरी ग्रेव्स जो कंपेयर कर रहे हैं वो सही है या फिर नहीं। अगले अपडेट की तरफ चलते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है कर्ट एंगल की तरफ से। तो कर्ट एंगल जो कि ब्रॉक लेसनर को लेकर एक काफ़ी इंटरेस्टिंग थिंग रिवील करते हुए दिखाई देते हैं टीएनए को लेकर, और ब्रॉक लेसनर टीएनए ज्वाइन करने वाले थे 2006 में। तो ये कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिलता है, जहां पर कर्ट एंगल जो कि अपने रिसेंट के पॉडकास्ट के अंदर कहते हुए दिखाई देते हैं कि जो ब्रॉक लेसनर है वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट दिखा रहे थे 2006 में टीएनए को ज्वाइन करने के लिए। और टीएनए को ज्वाइन करने के लिए उन्होंने ये भी कहा था कि मनी को लेकर उनको कोई इशू नहीं है, यानी कि मनी कम ज़्यादा भी मिलेगा तभी ब्रॉक लेसनर को चलेगा, लेकिन ब्रॉक लेसनर ज्वाइन करना चाहेंगे टीएनए को। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर कर्ट एंगल रिवील करते हुए दिखाई देते हैं, यानी कि ब्रॉक लेसनर एकदम से रेडी थे टीएनए ज्वाइन करने के लिए, लेकिन टीएनए की तरफ से हमें कोई भी उतना बड़ा अच्छा रिएक्शन नहीं देखने को मिला था, क्योंकि वो ब्रॉक लेसनर को ज्वाइन नहीं करवाना चाहते थे टीएनए, जिनकी तरफ से ये कहना था कि वो अफोर्ड नहीं कर सकते।
एंड ऑल्सो वो पैसा भी नहीं देना चाहते थे ब्रॉक लेसनर को लेकर, और ब्रॉक लेसनर को वो ज्वाइन नहीं करवाना चाहते थे अपनी कंपनी के अंदर। तो ये कुछ हमें यहाँ पर कर्ट एंगल रिवील करते हुए दिखाई देते हैं the beast incarnate Brock Lesnar को लेकर। वैसे ये थिंग देखकर लगता है कि टीएनए ने सही में पहचान नहीं पाया था कि भाई ब्रॉक लेसनर है कौन, तो इसीलिए वो साइन नहीं कर पाए थे। वैसे अगले अपडेट की तरफ चलते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है एक बॉक्सिंग मैच को लेकर, जो कि हमें हो सकता है रॉयल रंबल के अंदर देखने को मिल जाए। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि बीटी स्पोर्ट्स की तरफ से एक ट्वीट देखने को मिलता है, जिस ट्वीट के अंदर हमें एक वीडियो क्लिप देखने को मिलता है जहां पर हमें टाइसन फ्यूरी देखने को मिलते हैं और टाइसन फ्यूरी कहते हुए दिखाई देते हैं कि why don't us three do a Royal Rumble then, यानी कि हम तीनों क्यों ना रॉयल रंबल करें। तो ऐसा कुछ यहाँ पर टाइसन फ्यूरी का कहना था इस वीडियो क्लिप के अंदर, जो कि एक बॉक्सिंग मैच को लेकर है, जैसा कि हम सभी लोग देख ही सकते हैं। तो इसको लेकर टाइसन फ्यूरी यहाँ पर ऐसा कुछ कहते हुए दिखाई देते हैं। सो इसी क्लिप को लेकर जो कि बीटी स्पोर्ट्स शेयर करते हुए दिखाई देते हैं और टैग भी कर देते हैं ट्रिपल एच को, जहां पर उनका ये कहना था कि भाई रॉयल रंबल के अंदर सही में टाइसन फ्यूरी का एक बॉक्सिंग मैच करवाई दो। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। वैसे अगर बॉक्सिंग मैच देखने को मिला टाइसन फ्यूरी का रॉयल रंबल के अंदर तो ये देखना काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा। वेल, इस थिंग के ऊपर आपके क्या थॉट्स है कमेंट में जरूर बता देना। अगले अपडेट की तरफ चलते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है BRAY WYATT की तरफ से। तो BRAY WYATT जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग टीज करते हुए दिखाई देते हैं John Cena को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि एक हमें इंटरेस्टिंग ट्वीट देखने को मिलता है। सो ये ट्वीट था जो कि ब्रायन गैरविट्स की तरफ से, जो कि WWE के ऑफिशियल थे एक टाइम पे, तो उनकी तरफ से ट्वीट देखने को मिलता है कि कौन कौन सी चीज़ें डिस्कस हुई थी उनके टाइम पे जब वो WWE के अंदर बैक स्टेज में ऑफिशियल के तौर पे काम किया करते थे। सो उन्हीं थिंग्स को लेकर ब्रायन जो कि ट्वीट करते हुए दिखाई देते हैं, जहां पे ब्रायन ये भी कहते हुए दिखाई देते उस ट्वीट के अंदर कि उनके टाइम पे उनके काम के दौरान जब वो WWE के अंदर देखने को मिलते थे, BRAY WYATT का एक मैच हमें डिस्कस होते हुए दिखाई दिया था जो कि 2014 यानी कि 2014 के अंदर एक्सट्रीम रूल्स में देखने को मिला था, John Cena versus Bray Wyatt का मैच, जहां पर हमें BRAY WYATT ने मतलब एक किड को ऑब्सेस कर लिया था और वो किड जो कि John Cena को हरवाने के लिए, मतलब जैसे John Cena केज से बाहर जा रहे होते हैं, बट उसी दौरान हमें एक किड देखने को मिलता है, जो किड जो कि BRAY WYATT के आवाज़ में कुछ गुनगुना रहा होता है, मतलब एक तरीके से डरा रहा होता है John Cena को, जिससे John Cena डिस्ट्रैक्ट होकर हार जाते हैं BRAY WYATT से। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिला था। तो इस क्रीपी स्टोरी लाइन को यहाँ पर कहते हुए दिखाई देते हैं कि ब्रायन की उनके टाइम पे डिस्कस किया जाता था और ये स्टोरी लाइन पिच हुई थी। तो ऐसा कुछ यहाँ पर ब्रायन का कहना था, जिसको लेकर BRAY WYATT कहते हुए दिखाई देते हैं कि यस यस ये मैंने किया है, यानी कि BRAY WYATT यहाँ पर कहते हैं कि yes yes it did it. तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर BRAY WYATT की तरफ से देखने को मिलता है। BRAY WYATT एक्सेप्ट करते हुए दिखाई देते हैं कि यस उन्होंने किया है ये थिंग। तो ये हमें देखने को मिल रहा है BRAY WYATT की तरफ से, जो कि John Cena को लेकर एक तरीके से टीज करते हुए दिखाई देते हैं BRAY WYATT.
उस थिंग को लेकर, उस स्टोरी लाइन को लेकर और BRAY WYATT और John Cena के फील्ड को लेकर। तो ये कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है BRAY WYATT और John Cena को लेकर। सो इन सारी थिंग्स के ऊपर आपके क्या थॉट्स है, क्या ओपिनियन है, वो मुझे कमेंट के अंदर जरूर बता देना। वीडियो अगर पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना कर सकते हो। Instagram एंड Twitter का लिंक भाई डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाके जरूर फॉलो भी कर लो। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस। समय की मार है ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आरकेओ था लगाया।